इसी दुनिया में आजाए लोग लाजा के जंग अपने यह लगा हुआ है यहाँ पर निरंकारी बैकरी जो भी मेले में आपको छोटी शॉप्स दिखती हैं छोटे दुकंदार दिखते हैं उनसे पर्चेजिंग ज्यादा करें सब्सक्राइब करने वाले हैं यह सबसे बढ़ा वाला जूजा तो दोस्तों आज देखेंगे कि व्यापार मेले में क्या नया आया है और हम लोग आज पूरा ग्वाली व्यापार मेला घूमने वाले जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया कि आप लोगों को काफी सारी नई नई चीज़ें आ चुकी हैं ग्वाली व्यापार मेले में और हम लोग आज भी घूमेंगे ग्वाली व्यापार मेला और देखेंगे और क्या नया आ चुका है ग्वाली व्यापा तो फ्रेंट्स अभी तो काफी सारे शोरूम फ्लग रहे हैं आप देख सकते हैं अभी हम लोग है छत्री नंबर तीन के पास और यहां के जितने भी शोरूम है अभी पूरे तरीके से लगे नहीं अभी लग रहे हैं तो फ्रेंट्स फाइनली हम लोग एंटर हो चुके हैं ग्वालियर व्यापार मेले में और यहां से आप देख सकते हैं यहां से कुछ शोरूम अभी लगे नहीं है तो फ्रेंट्स ये लगा हुआ है यहाँ पे निरंकारी बैकरी और यहाँ पे लगा हुआ है ब्रिजवासी चार्ट भंडार जो की है ग्वालियर का काफी फेमस चार्ट के लिए और आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी छोटी ओडी शॉप्स लगिए तो दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँ है जो भी मेले में आपको छोटी शॉप्स दिखती हैं छोटे दुकंदार दिखते हैं उनसे पर्चेजिंग जादा करें क्योंकि दोस्तों हम लोगों के भरोसे ही वो लोग बैठे रहते हैं तो उनको सपोर्ट करना बहुत जरूरी है जैसे जैसे दोस्तों हम लोग अंदर जा रहे थे हम लोगों को काफी सारी अलग अलग तरीके की शॉप्स दिख रही थी तो मैं आपको सजेशन दूँगा अगर आप गौालियर के आसपास भी रहते हैं तो गौालियर व्यापार मेले में जरूर आएं दोस्तों यहां से शॉपिंग जरूर करें क्योंकि दोस्तों इस बार का जो गौालियर व्यापार मेला है काफी अच्छा लगा और काफी बड़ा लगा और इसमें काफी सारी नई नई चीजें भी आ चुकी है आज है मंडे का दिन और पूरे मेले में सबसे ज्यादा भीड़ है यहाँ पे जूला सेक्टर पूरे मेले में इतनी भीड़ नहीं है इतनी भीड़ हो रखी अभी जूला सेक्टर जो प्राय करने वाले हैं यह सबसे बड़ा वाला जूला दोस्तों यह है आईबोन ब्रैंड का नैग बेंड जो की चलता है पूरे असी घंटे और इसमें एविलेबल है प्माच कलर अगर आप इस नैग बेंड को लेना चाहते हैं तो आप इसे परचेस कर सकते हैं www.eyebonbrand.com से जो जो आपके कलिए है इस चले मेंrt दिखते मेर को तो अभी से घवराट होने लगी है यह इतना बड़ा जूला देखके है तुछ फाइनली बैठ गए देखने हम कैसा लगता है इसमें मैं एक बार पहले और बैठा हूँ और तब तो मेरी आलब खड़ाब होगे दे लेकिन अभी मैं वीवर्स को दिखाने के दोबारा बैठ गया हूँ कि कैसा फील होता है इसके अब बाइ देखो हम कितनी उचाई प्रावे नीचे पिछ भी रीज़ दे लोग देख रहे हैं कितनी उचाई है हुआ है खत्म बाई बाई टाटा गुट बाई गया मतलब जो जूला नहीं जूलता हो न वो अगर इसमें आके बैढ गया तो उसकी हालत खराब होने वाली है लेकिन मज़ा भी बहुत आ रहा है बहुत मज़ा रहा है मतलब एक अलब भी फील हो रहा है तो फ्रेंट्स ये देखो ये है असली नजारा ये है असली मेले का लुक जो उचाइस इसमें दिख रहा है वो हम लोगों को नीचे से कभी नहीं दिख पाता है अगर आपको जूलना पसंद करते हो तो ही जूले में आके बैठना आप देख सकते हैं कितना हाइड पर जा रहा है और जैसे ही उपर से नीचे उतर रहा है बहुत देचैनी हो रहे है इस उपर से मैं आपको नाव वाला जूला चलते हूँ दिखाता हूँ यह पूरा चल रहा है कितना उपर जा रहा है तो फ्रेंट हो गया हमारा यह वाला जूला और अब देखते हैं बाहर हम लोगोंते हैं मेले में यह गाड़ी आई यह मेले में बच्छों के लिए छोटी-छोटी सी लोग लाजा लोग लाजा लोग लाजा तो फ्रेंट्स यहां मिलती है गरम-गरम नान कटाई तो भी यह क्या रेट की देते हो चालिस की सोग्रा अच्छा और चारफ और कि लो अच्छा आप लोग जा रहे हैं पार्किंग की तरह तो फ्रेंट्स आपने आज की वीडियो देखी मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताने कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी और आज मेले में हम लोगों को जूला तो दोस्तों इस तरीके कि आपको आगे भी बहुत सारी वीडियो मिलने वाली है तो मेरे चैनल पर बनी रही हैगा चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और देखे रोज नए व्लोग्स